जिसमें आप सभी को बता दूं कि रीट पेपर लीक मामले के अंदर एक और बड़ा खुला से सामना आता रहे हैं जिसमें जो राजिस्थान के पूर्व शिक्षा मंत्री थे गोविन सिंग्डोटासरा उनका एक डाइलोफ फेमस हुआ था नाथी का बाड़ा इसको लेकर के अब वैक खुदी घिरते में नजर आ रहे हैं आप सभी को बता दूं कि हाल फिलाल जो रीट पेपर लीक मामले में भाजपा की तरफ से जो मामला अभी लगातार गर्माया वा नजर आ रहा है इसको लेकर के भाजपा के कारिग करता है उन सभी ने नाथी का बाड़ा लिख दिया है वो भी कहीं और नहीं पूर्व शिक्षा मंतरी गोविन सिंग डोटासरा के आवास के बाहर उनके जो पोश्टर बैनर लग रहे हैं उसके पास में लिख जा गया नाथी का बाड़ा और इसके अब वीजुल भी बाइरल होते वे नजर आ रहे हैं इन सभी से तो मैं आप सभी को अवगत कराऊँगा ही लेकिन हाल फिलाल इसमें बड़ी बात ये सामने आ रहे है कि उनहीं के कारेकाल के दौरान ये रीट पेपर करवाए गया था और उनके घर के बाहर लिखना क्या यह सही है या नहीं यह आप सभी को तैक करना है फिलाल इस रिकोर्ट में तही बने रहे है निजसाइंटिंग के साथ नमस्कार